हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vyanjan Vatika Rasoi में। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी bread ka shahi tukda. कभी-कभी Guest हमारे घर में आ जाते हैं और हमें समझ में नहीं आता कि स्वीट में क्या बनाएं, तो आप bread ka shahi tukda बनाइए, बहुत ही आसानी से और बहुत कम समय में तैयार हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। bread ka shahi tukda बनाने के लिए चाहिए ब्रेड छः सात स्लाइस, कोई भी ब्रेड यूज़ कर सकते हैं, शक्कर दो बड़े चम्मच, घी फ्राई करने के लिए, क्रीम वाला दूध आधा कप, इलायची पाउडर आधा चम्मच, ड्राई फ्रूट्स में लेंगे कटे हुए पिस्ता एक चम्मच, बादाम बारीक कटा हुआ एक चम्मच, किशमिश और काजू। इसमें से आपको जो पसंद है वो आप यूज़ कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम ब्रेड को बीच से कट कर लेंगे गोल गोल पीसेस में, इससे ये दिखने में काफ़ी सुंदर दिखेगी। इस तरह से सारी ब्रेड को कट कर लेंगे कोई भी कटोरी या ग्लास की सहायता से। ये देखिए ब्रेड कट हो चुकी है। अब इसके जो साइड का पोर्शन है उसको भी आप कट कर सकते हैं और इसे भी आप फ्राई कर कर यूज़ कर सकते हैं, या फिर इसका ब्रेड पोहा या और भी कोई चीज़ बना सकते हैं। ब्रेड हमारी कट हो चुकी है। अब सबसे पहले गैस ऑन करेंगे, पैन रखेंगे, उसमें क्रीम वाला दूध डाल देंगे। जब दूध बॉईल होने लगता है तब इसमें शक्कर और बाकी के आधे आधे ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। इलायची पाउडर डाल देंगे। ये देखिए रबड़ी की तरह दूध तैयार हो गया है। इसमें हमें चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं, इस तरह से बनाइए तो बहुत जल्दी बन जाएगा आपका shahi tukda. अब गैस ऑन करेंगे, एक पैन रखेंगे, उसमें घी डालेंगे और ब्रेड के पीसेस को फ्राई कर लेंगे। लाइट ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। ये इस तरह से सारे पीस आप फ्राई कर लीजिए। और जो हमने कट किए थे पीसेस उनको भी हम फ्राई कर लेंगे।
अभी सारी ब्रेड हमारी तैयार हो चुकी है। इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब जो हमने सारी ब्रेड तैयार की उनको एक प्लेट में निकालिए। उसके ऊपर जो रबड़ी तैयार की थी दूध की, वो डाल देंगे और ऊपर से ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर देंगे। तो देखिए कितना बढ़िया shahi tukda तैयार हो गया। आप भी इसी तरह से बनाइए, बहुत ही जल्दी और बहुत कम समय में ये स्वीट तैयार हो जाता है। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।